दोस्तों, बहुत बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि इस बार यूपी में ब्लाक प्रमुख चुनाव और जिला पंचायत अध्यक्ष का चुनाव अब सीधे जनता द्वारा होगा। इसकी पुख्ता जानकारी हम इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। बात कुछ इस तरह से है कि भाजपा सरकार ब्लाक प्रमुख और जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव को लेकर अहम कदम उठाने की तैयारी कर रही है। इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की वीडियो आपको कंटिन्यू मिलती रहे, चाहे वो पंचायत चुनाव से संबंधित हो, चाहे बीडीसी से संबंधित हो, चाहे जिला पंचायत सदस्य से संबंधित हो, चाहे ब्लाक प्रमुख से संबंधित हो, चुनाव संबंधी कोई भी जानकारी, चाहे जिले की खबर हो, चाहे राज्य की खबर हो, चाहे केंद्र सरकार की कोई योजना हो, इस चैनल पर आपको सबसे पहले देखने और जानने को मिलेगा। भाजपा सरकार ब्लाक प्रमुख और जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव को लेकर अहम कदम उठाने की तैयारी कर रही है। उन्होंने कहा कि अध्यक्ष का चुनाव सदस्यों के बजाय अब सीधे जनता करेगी। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि इस योजना पर काम चल रहा है, अगर ऐसा हुआ तो भ्रष्टाचार पर लगाम लग सकेगी। रविवार को जनता वैदिक डिग्री कॉलेज में पहुंचे उप मुख्यमंत्री के सामने केंद्रीय मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री डॉक्टर सत्यपाल सिंह ने भी यही मुद्दा रखा था। उन्होंने ऐलान किया कि ब्लाक प्रमुख व जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव को जनता द्वारा ही कराने की तैयारी है। सदस्यों का चुनाव अगर जनता कर सकती है तो अध्यक्ष का भी चुनाव जनता ही करेगी। नगर पंचायत और नगर पालिका अध्यक्ष की तर्ज पर यह चुनाव होंगे। लोकसभा चुनाव के बाद और विधानसभा चुनाव से पहले होने वाले पंचायत चुनाव में यह फार्मूला लागू हो सकता है। श्री मौर्य ने कहा कि इससे भ्रष्टाचार पर अंकुश लगेगा, क्योंकि जिला पंचायत अध्यक्ष और ब्लाक प्रमुख के चुनाव में धन बल और बाहुबल हावी रहने के कारण तमाम मामले सामने आते रहते थे, लेकिन यदि अब जनता इन लोगों का चुनाव करेगी तो अब इस तरह की कोई भी समस्या सामने नहीं आएगी। इन दोनों चुनावों में बदलाव पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसके साथ ही साथ मेरे चैनल पर एक अतिरिक्त सुविधा की शुरुआत की गई है। यदि आपको अपने ग्राम प्रधान द्वारा किए गए कार्यों का समस्त ब्यौरा चाहिए तो आप अपने ग्राम पंचायत का नाम, ब्लॉक का नाम, जिले का नाम, राज्य का नाम लिख करके मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें, आपको वहां से जानकारी मिल सकती है। धन्यवाद।
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been.